आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप इंस्टाग्राम से मैसेज सेंड कर रहे हैं और मैसेज सेंड नहीं हो रहा है, सेंड करने पर यहाँ पे आता है इस तरीके से सेंडिंग, तो ये सेंडिंग प्रॉब्लम ठीक कैसे करें, तो इसके लिए आप इंस्टाग्राम से बाहर आइए। अब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आ जाइए और नीचे आकर आएगा ये ऐप्स, तो ऐप्स पे क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा, तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। हमारे फ़ोन में जैसे कि ये मैनेज ऐप्स आ रहा है, तो इस पर आप क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए। नीचे आने पर आएगा ये इस तरीके से इंस्टाग्राम, तो ये जो इंस्टाग्राम आएगा यहाँ पे आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अब ऐसा पेज आएगा। उसके बाद आएगा नीचे ये फोर्स स्टॉप, तो फोर्स स्टॉप करिए। उसके बाद ओके करिए। अब ऊपर ये स्टोरेज आएगा या फिर आपके किसी किसी फ़ोन में स्टोरेज यूसेज के नाम से आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। नीचे आएगा क्लियर डेटा, इस पर क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए। उसके बाद ओके करिए। तो ये करने से आपका इंस्टाग्राम अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। तो आपको फिर से अपना आईडी पासवर्ड एंटर करके लॉगिन करना पड़ेगा। तो अगर आप बाद में फिर से लॉगिन कर सकते हैं तो नीचे ओके पे क्लिक करिए और ये क्लियर डेटा करने के बाद बैक आ जाइए। अब यहाँ पे बैक आने के बाद अपने फ़ोन में फ़्लाइट मोड ऑन करिए। फ़्लाइट मोड ऑन करने के बाद अब फ़्लाइट मोड बंद करिए और उसके बाद अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए। सर्च बार पे ऊपर क्लिक करिए, इंस्टाग्राम सर्च करिए। उसके बाद अब चेक करिए, अगर यहाँ पे कोई अपडेट आया है तो इंस्टाग्राम को आप अपने फ़ोन में अपडेट करिए। अगर नहीं आया है तो यहाँ से बैक आ जाइए और उसके बाद अब अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करिए या फिर एक बार फ़ोन को रीस्टार्ट करिए। और ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद चेक करिए, अब आपके फ़ोन में इंस्टाग्राम से मैसेज जा रहा है। तो इंस्टाग्राम ओपन करिए, अपना अकाउंट लॉगिन करिए। सबसे पहले लॉगिन करने के बाद अब चेक करिए, मैसेज आपका सेंड हो रहा है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।